Channel PARIKSHA SAHPATHI में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Good evening to all of you. मैं रितु। चलिए, जैसे कि हम जो अपनी तैयारी कर रहे हैं UGC NET की library की हम तैयारी कर रहे हैं। डेली जो है आपका एक टेस्ट आपका चलता है। डेली हमारा जो टेस्ट है ट्वेंटी क्वेश्चन का एक छोटा सा टेस्ट होता है, जिसमें हमें ये पता चलता है कि हमने जितनी तैयारी किया उसमें उस तैयारी में से जो हमने पढ़ा है उसमें पढ़े हुए में से कितना हम गेन पर कर पाए हैं, कितना हमसे आता है, ये उसी जानने के लिए क्या हम छोटा सा एक टेस्ट आपका चल रहा है ट्वेंटी क्वेश्चन का, जिसमें आपको ट्वेंटी क्वेश्चन मिलते हैं। दस सेकंड का आपको समय मिलता है कि हमने जो तैयार किया है उसमें से हमें कितना आता है, कितना हम गेन कर पाए हैं, उसे जानने के लिए। तो क्या कितनी तैयारी हमारी हो चुकी है, जितना हमने पढ़ा हुआ है उसमें से कितना हम अचीव कर पाए हैं, ये सभी जो है आपको इस टेस्ट के माध्यम से आपको जो पता चलता रहेगा। अगर जो आपके क्वेश्चन आपका चल रहा है, टेस्ट आपका चल रहा है छोटा सा, इसमें आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना आपने कितने क्वेश्चन का आंसर दिया है, कितने क्वेश्चन का आंसर आपको पता था, क्योंकि जो टेस्ट आपका चला है ये वही टेस्ट आपका है जो आप पढ़ चुके हैं, उसी में से आपके जो टेस्ट है वो चल रहा है। डेली आपका एक छोटा सा टेस्ट लिया जाता है। चलिए अब क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन फर्स्ट है, मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित को सुमेलित करें। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दी गई है। सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से आपको मिलान करना है। जैसे डायरेक्टरी हो गया, एनुअल्स हो गया, बिब्लियोग्राफी और न्यूज़पेपर डाइजेस्ट है। इसका जो मैच करना आपको इंफॉर्मेशन प्लीज एल्मेनिक है, किसिंग रिकॉर्ड ऑफ वर्ल्ड इवेंट है, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ एसोसिएशन और पब्लिशर्स वीकली है। इससे आपको मैच करना है। दस सेकंड आपको मिलेगी। क्वेश्चन फर्स्ट का राइट आंसर आपको बताना है। दस सेकंड के अंदर अंदर आपको करेक्ट आंसर इसका देना होगा। देखिए ये इसके ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ऑप्शन आपके हैं। कौन सा ऑप्शन इसमें करेक्ट है? क्वेश्चन फर्स्ट का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन किस तरह, यानी लिस्ट है फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से किसका मैच किसके साथ हो रहा है। तो जैसे डायरेक्टरी है तो डायरेक्टरी का जो मैच किया गया ये क्या, encyclopedia of association, annuals, annuals का मैच करेगा इंफॉर्मेशन प्लीज एल्मोनक। फिर है बिब्लियोग्राफी, बिब्लियोग्राफी का मैच करता है पब्लिशर्स वीकली और न्यूज़पेपर जो डाइजेस्ट है ये हो गया किशिंग रिकॉर्ड ऑफ वर्ल्ड इवेंट। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है क्वेश्चन फर्स्ट का जो सीक्वेंस बनेगा ये बनता है third first fourth second. Option A correct है, क्वेश्चन फर्स्ट का ऑप्शन ए राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, access to back volumes of e journals is known as dash. Back volume के ई जर्नल के प्रवेश को कहते हैं। तो बैक वॉल्यूम के जो ई जर्नल है उसके जो प्रवेश है उसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन ए, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
ऑप्शन ए है रैंडम एक्सेस, रैंडम प्रवेश। Option B perpetual access, perpetual प्रवेश। Option C online access, online प्रवेश। Option D retrospective access, retrospective प्रवेश। तो 10 सेकंड आपको मिला है। क्वेश्चन सेकंड का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन सेकंड का राइट आंसर आपको बताना है। जो बैक वॉल्यूम है उसके जो ई जर्नल है उसके प्रवेश को क्या कहते हैं? क्वेश्चन सेकंड का राइट आंसर क्या होगा? Perpetual access, option B correct है। परपेचुअल प्रवेश करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन सेकंड का ऑप्शन बी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number third, facts on file can be grouped under. Facts on file को निम्न समूह के अंतर्गत रखा जाता है। तो फैक्ट्स ऑन फाइल जो है उसे कौन से समूह के अंतर्गत या फिर जो अंडर है वो रखा गया है? ऑप्शन ए प्राइमरी सोर्स, जो प्राथमिक स्रोत होता है। ऑप्शन बी सेकेंडरी सोर्स, द्वितीयक स्रोत। ऑप्शन सी टर्शियरी सोर्स, तृतीयक स्रोत। Option D none of the above, उपयुक्त में से कोई नहीं। तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। जो फैक्ट्स ऑन फाइल है वो किसके अंतर्गत रखी गई है, किसके अंडर में रखी जाती है? 10 सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन थर्ड का राइट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर थर्ड का करेक्ट आंसर आपको बताना है। 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका राइट आंसर देना है। चलिए इसका जो राइट आंसर है सेकेंडरी सोर्स है, द्वितीयक स्रोत, ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन थर्ड का ऑप्शन बी सेकेंडरी सोर्स या द्वितीयक स्रोत जो है ये राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourth. Question fourth है असर्शन है ए। असर्शन में क्या दिया गया? Technical writing standard, technical writing standard, style manuals and citation standard are very essential in structuring the research report. अभिकथन कहता है शोध रिपोर्ट तैयार करते समय तकनीकी लेखन मानक, स्टाइल मैनुअल और उद्धरण मानक अनिवार्य होते हैं। Reason are value will get enhanced by standardize the structure of research report. तर्क कहता है शोध रिपोर्ट की संरचना को मानकीकृत करने से उसका मूल्य बढ़ जाता है। तो उसका जो मूल्य है, जो वैल्यू है, वो कैसी हो जाएगी? बढ़ जाएगी। चलिए अब इसके ऑप्शन देखते हैं। Option A, A is true and R is partially true, A सत्य है और आर आंशिक रूप से सत्य है। Option B both A and R are true, A और आर दोनों सत्य है। Option C both A and R are false, A और आर दोनों असत्य है। Option D A is true and R is false, A सत्य है और आर असत्य है। तो 10 सेकंड में आपको राइट आंसर देना है। क्वेश्चन फोर्थ का करेक्ट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्थ जो है इसका राइट आंसर क्या होगा? चलिए ये इसके असर्शन और रीजन आपको दिया गया है। क्वेश्चन फोर्थ का राइट आंसर है A is true and R is partially true, A सत्य है और आर आंशिक रूप से सत्य है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है क्वेश्चन फोर्थ का। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव।
क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है, the process of segregation, repacking and compaction of the primary literature that result in creation of creation of secondary journals is. प्राथमिक साहित्य के प्रतिनिधित्व रिपैकेजिंग और संक्षिप्तीकरण की प्रक्रिया जिसके परिणाम स्वरूप द्वितीय पत्रिका का सर्जन होता है वह है, तो वह क्या होती है? ऑप्शन ए न्यूज़ लेटर, तो वह डैश है, न्यूज़ लेटर है। Option B abstracting and indexing periodical, पत्रिकाओं का सार तैयार करना और अनुक्रमणीकरण बनाना। Option C house journals, option D electronic journal, electronic journal बनाना। दस सेकंड आपको मिले। क्वेश्चन फिफ्थ का करेक्ट आंसर क्या होगा? तो जो स्वरूप है द्वितीय पत्रिका का वो सर्जन होता है, वह बोला गया है कि वह क्या कहलाता है, तो वह क्या होता है? तो वह जो होता है वह क्या है? एब्स्ट्रैक्टिंग एंड इंडेक्सिंग पीरियोडिकल, पत्रिकाओं का सार तैयार करना और अनुक्रमणिका बनाना। ऑप्शन बी करेक्ट है। क्वेश्चन फिफ्थ का ऑप्शन बी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स। क्वेश्चन सिक्स में पूछा गया है match the following queries with their appropriate category of reference source. निम्नलिखित संदर्भ प्रश्नों को उनके उचित संदर्भ स्रोत की श्रेणी से सुमेलित कीजिए। लिस्ट फर्स्ट और लिस्ट सेकंड दी गई, सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से क्या करना आपको मैच करना है, मिलान करना है। जैसे ए लिस्ट फर्स्ट में दिया गया enrolment of student in a university, B weather of Denmark, C number of foreigners visit visited world book world book fair in 2011, D number of hospital in China. List second year book है, स्टेटिस्टिकल सोर्स है, डायरेक्टरी है और जियोग्राफिकल सोर्स है। तो 10 सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर आपको बताना है। क्वेश्चन सिक्स का राइट आंसर क्या होगा, इसका जो मैच करेगा लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से जो मिलान है वो किस तरह आपका होगा, इसका सीक्वेंस क्या होगा क्वेश्चन सिक्स में। तो सबसे पहले enrolment of students in a university, विश्वविद्यालय में विद्यार्थी का नामांकन, तो ये हो जाएगा आपका डायरेक्टरी। ये क्या है? डायरेक्टरी यानी निर्देशिका। बी है वेदर ऑफ डेनमार्क, डेनमार्क का जो मौसम है ये हो जाएगा ज्योग्राफिकल सोर्सेज, भौगोलिक स्रोत। फिर है आपका number of foreigners visited world world book in world book fair in 2011, तो ये हो जाएगा आपका वार्षिकी पुस्तक यानी ईयर बुक्स आपका है। लास्ट बचता है number of hospital in China, तो ये हो जाएगा स्टेटिकल सोर्स, सांख्यिकीय स्रोत। तो इसमें जो क्वेश्चन है सिक्स, इसका जो सीक्वेंस बना क्वेश्चन सिक्स का जो सीक्वेंस बनता है ये बनता है third fourth first second, option D correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन।
World Directory of Source Patient, World Directory of Sources Patent is published by, World Directory of Sources of Patents किसका, किसके द्वारा प्रकाशित होता है? तो किसके द्वारा प्रकाशित होगा? Option A Bowker Shore USA, Bowker Shore USA, B WIPO W I P O, option C Patent Information System India, D D है ऑप्शन डी डरवेंट लंदन। तो जो डरवेंट लंदन है इसमें question six, question number seventh में राइट आंसर क्या होगा? दस सेकंड आपको मिली है। चलिए ये क्वेश्चन जो है question number seven important question है, दस सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है कि जो World Directory of Sources Patent है वो पब्लिश्ड किसके द्वारा हुआ है, किसके द्वारा ये प्रकाशित किया गया है। दस सेकंड आपको मिली थी। चलिए आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। राइट आंसर इसका है विपो। विपो जो है डब्ल्यू I P O इसका राइट आंसर होगा। विपो, विपो की जो फुल फॉर्म होती है, विपो की फुल फॉर्म क्या होती है? विपो की फुल फॉर्म होती है, चलिए विपो की फुल फॉर्म क्या है? डब्ल्यू से क्या बनता है? वर्ल्ड आपका बनेगा। आई से बनता है इंटेलेक्चुअल, आई से क्या बना? इंटेलेक्चुअल बनेगा, आई से बनता है इंटेलेक्चुअल। पी से बनेगा प्रॉपर्टी, पी से क्या बना? प्रॉपर्टी आपका बना। और ओ से बनेगा ऑर्गेनाइजेशन यानी संगठन, और से ऑर्गेनाइजेशन संगठन आपका बनता है। तो इसकी जो स्थापना हुई थी विपो, तो जो इसकी स्थापना की गई थी वो उन्नीस सौ सड़सठ में हुई थी, सड़सठ में इसकी हुई थी। तो इसका जो मुख्यालय है, जो हेडक्वार्टर है, अगर हेडक्वार्टर पूछने लगे तो वो कहाँ पर है? जिनेवा में आपका हेडक्वार्टर है, जिनेवा में इसका हेडक्वार्टर है। और जो जिनेवा है वो कहाँ पर? स्विट्जरलैंड में आपकी है। कहाँ पर है? स्विट्जरलैंड में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question eight, Indian patent on all areas published in, सभी क्षेत्रों के भारतीय पेटेंट किसमें प्रकाशित होते हैं? तो किसमें पब्लिश्ड होते हैं, किसमें प्रकाशित होते हैं? Option A India a reference annual, India I reference annual, option B India Indian chemical patent index, option C gazette of India part third, option D none of the above, उपयुक्त में से कोई नहीं। दस सेकंड आपको मिला है। क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर क्या होगा? तो जो Indian patent on area on all areas published in, सभी क्षेत्रों के जो भारतीय पेटेंट है वो किसमें प्रकाशित होते हैं? तो किसमें प्रकाशित होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, किसमें ये पब्लिश्ड हो गए, किसमें प्रकाशित होते हैं? तो ये होते हैं प्रकाशित India a reference annual, option A correct answer है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, question number अब आपका है, सॉरी इसमें जो क्वेश्चन एट था इसमें पूछा गया था इंडिया पेटेंट, तो ये जो पब्लिश्ड होता है ये गैजेट में होता है, gazette of India part third, gazette of India भाग थ्री में ये आपके होते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है nine, टेम्पलेट is, तो टेम्पलेट क्या है? तो टेम्पलेट इसमें पूछा गया कि टेम्पलेट होता क्या है। ऑप्शन ए स्ट्रक्चर्ड स्पेसिफिकेशन, संरक्षित विनिर्देश। Option B recursive routine, option C assembler program, option D I Q measure, I Q माप। तो टेम्पलेट पूछा गया कि टेम्पलेट क्या होता है, तो टेम्पलेट क्या है? क्वेश्चन नाइन का राइट आंसर आपको बताना है। दस सेकेंड आपको मिली है। तो टेम्पलेट क्या है? टेम्पलेट इसमें पूछा गया कि टेम्पलेट होता क्या है। क्वेश्चन नंबर नाइन का राइट आंसर क्या होगा? दस सेकंड आपको मिली है, दस सेकंड के अंदर आपको राइट आंसर इसका देना है। तो टेम्पलेट जो होता है वो होता है स्ट्रक्चर्ड स्पेसिफिकेशन, संरचित विनिर्देश। स्ट्रक्चर्ड स्पेसिफिकेशन यानी संरचित विनिर्देश होता है। तो टेम्पलेट जो होता है वो स्ट्रक्चर्ड स्पेसिफिकेशन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten, The online version of McGraw-Hill Encyclopedia of Science and Technology is. McGraw-Hill विज्ञान और प्रौद्योगिकी शब्दकोश का ऑनलाइन रूपांतरण डैश है। Option A Access Science, option B McGraw Hill online, option C online encyclopedia of science and technology, विज्ञान और प्रौद्योगिकी ऑनलाइन विश्वकोश, ऑप्शन डी साइंस ऑनलाइन। तो दस सेकंड आपको मिला है। क्वेश्चन टेन का राइट आंसर क्या होगा? दस सेकंड में आपको राइट आंसर इसका बताना है कि जो मैकग्रॉ हिल है वो विज्ञान और प्रौद्योगिकी शब्दकोश का ऑनलाइन रूपांतरण है, तो कौन सा है? दस सेकंड आपको मिली थी। चलिए टाइम आपका खत्म और राइट आंसर है इसका Access Science, option A correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number eleven, Who are the publisher of year book on human rights? Year book on human rights का प्रकाशक कौन है? तो प्रकाशक कौन था? Option A United Nation, option B ministry of law government of India, विधि मंत्रालय भारत सरकार, option C Europa publishers, option D R R Bowker. दस सेकंड में आपको मिले क्वेश्चन नंबर इलेवन का करेक्ट आंसर क्या होगा? दस सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। Year book on human rights का जो प्रकाशक है वो कौन है? तो कौन प्रकाशक होगा? तो इसका जो प्रकाशक है यूनाइटेड नेशन है, ऑप्शन ए करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्व, असर्शन वाला क्वेश्चन है। असर्शन है इसमें अभिकथन जो होता है, असर्शन बोलता है encyclopedias have been regarded as the substance substitute of all categories of reference sources as the as this provide all types of information. अभिकथन है विश्वकोशों को सभी श्रेणियों के संदर्भ स्रोतों का स्थानापन्न समझा जाता है क्योंकि वे सभी प्रकार की सूचना प्रदान करते हैं। Reason are encyclopedias provide comprehensive information on all aspect which otherwise are scattered in different categories of reference sources. कारण आर है विश्वकोश सभी पक्षों पर व्यापक सूचना प्रदान करते हैं जो कि अन्यथा विभिन्न श्रेणियों के संदर्भ स्रोतों में बिखरी मिलती है। तो दस सेकंड आपको मिलेगी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर आपको बताना। ये इसके ऑप्शन दिए है, R is true but A is false, both A and R is true, A is true but R is false, option D both A and R are false. तो राइट आंसर क्या है? क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर है A is true but R is false. A सत्य है परंतु आर असत्य है, ऑप्शन सी राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15, क्वेश्चन नंबर 13 है, असर्शन दिया गया इसमें A in the study of history as an academic discipline a primary source is an artifact, a document, a recording or other source of information that was creating during the event or immediately after the event. अभिकथन कहता है शैक्षणिक विषय के रूप में इतिहास अध्ययन हेतु प्राथमिक स्रोत है शिल्प, तथ्य, प्रलेख, अभिलेख या अन्य सूचना स्रोत जिसका सर्जन घटना के समय का घटना के तुरंत बाद हुआ था। Reason are primary sources are considered as original material और evidences about the topic and are fundamental to history. तर्क कहता है इसमें कि जो मूल सामग्री या विषय वस्तु से संबंधित प्रमाण प्राथमिक स्रोत माने जाते हैं जो कि इतिहास के क्या है, मूल है। तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 13 का करेक्ट आंसर क्या है? 10 सेकंड आपको मिले है, 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका करेक्ट आंसर, राइट आंसर इसमें बताना होगा। चलिए जल्दी से अपना करेक्ट आंसर बताइए, आपका जो टाइम है वो समाप्त हो। इसमें दोनों की दोनों स्टेटमेंट ट्रू है, सत्य है। राइट आंसर इसका ऑप्शन सी है, both A and R are true. A और आर दोनों क्या है, सत्य होगी, ट्रू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन 14 है मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। लिस्ट फर्स्ट, लिस्ट सेकंड, आपके सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मैच करना है, जिसमें डिक्शनरी है, ग्लोसरी है, थीसर्स है, लेक्सिकॉन है। लिस्ट सेकंड है foreign language, synonyms terms, word synonym और स्पेसिफिक सब्जेक्ट। तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 14 का करेक्ट आंसर क्या होगा? क्वेश्चन 14 का राइट आंसर आपको बताना है। 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 14 का क्वेश्चन जो 14 है इसमें राइट आंसर क्या होगा? इसमें सबसे पहले इसका मैच करता है तो डिक्शनरी, डिक्शनरी जो हो जाएगी ये हो जाएगी आपकी वर्ड्स और सिनोनियम, शब्द पर्यायवाची। ग्लोसरी, तो ग्लोसरी जो है, ग्लोसरी यानी पारिभाषिक जो शब्दावली होगी ये हो जाएगी विशिष्ट विषय, विशिष्ट विषय यानी स्पेसिफिक सब्जेक्ट। थीसर्स, थीसर्स जो है, थीसर्स हो जाएगा आपका सिनोनियम टर्म्स, पर्यायवाची शब्द। और लेक्सिकॉन हो गया फॉरेन लैंग्वेज, विदेशी भाषा। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है क्वेश्चन नंबर 14 का जो सीक्वेंस बना ये बनता है third, fourth, second, first, option A correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 15, मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है, मिलान करना है आपको लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से, सूची फर्स्ट का सूची सेकंड से मैच करना होगा, जिसमें इंसाइक्लोपीडिया ऑफ एसोसिएशन है, विटेकर्स एल्मेनक है, लीशा है और इकोनॉमिक टाइम्स है। इसी तरह लिस्ट सेकंड में secondary sources, primary sources, directories और ईयर बुक्स यानी वार्षिक आपको दिया गया है। तो 10 सेकंड में आपको इसका मैच करना है। क्वेश्चन नंबर 15 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 10 सेकंड आपको मिली है, 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन 15 का करेक्ट आंसर क्या है? चलिए आपका जो टाइम है वो समाप्त हुआ। तो सबसे पहले इंसाइक्लोपीडिया ऑफ एसोसिएशन, तो ये हो जाएगा डायरेक्टरीज निर्देशिका, विटेकर्स एलिमेंट, तो विटेकर एल्मेनक हो जाएगा आपका ईयर बुक्स वार्षिकी। लीशा, लीशा क्या होगा? सेकेंडरी सोर्स है, लीशा है एक सेकेंडरी सोर्स, द्वितीयक स्रोत। इकोनॉमिक टाइम्स होगा प्राइमरी सोर्स, प्राथमिक स्रोत। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है क्वेश्चन नंबर 15 का जो सीक्वेंस बनेगा वो बनता है third fourth first second, option A correct है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16, मैच द फॉलोइंग। क्या करना है आपको? मिलान करना है। मैच द फॉलोइंग, निम्नलिखित का मिलान कीजिए। लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड से मैच करना है, मिलाना होगा, जिसमें फैक्ट्स ऑन फाइल है, वर्ल्ड ऑफ लर्निंग है, कंकोडेंस, विलियम प्रेस गाइड है, पीरियोडिकल डायरेक्टरी होगा, अन इंडेक्स हो गया, न्यूज़पेपर डाइजेस्ट और डायरेक्टरी आपका है। तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन नंबर 16 का करेक्ट आंसर क्या होगा? 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको इसका राइट आंसर बताना है। क्वेश्चन 16 का करेक्ट आंसर क्या है? चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। तो इसमें सबसे पहले आता है फैक्ट्स ऑन फाइल, तो फैक्ट्स ऑन फाइल हो जाएगा न्यूज़पेपर डाइजेस्ट, समाचार पत्र digest. World of learning, world of learning हो जाएगा डायरेक्टरी, वर्ल्ड ऑफ लर्निंग क्या है? डायरेक्टरी है। कॉनकोडेंस, तो कॉनकोडेंस हो जाएगा आपका इंडेक्स, अनुक्रमणिका, और विलिंग्स प्रेस गाइड होगा पीरियोडिकल डायरेक्टरी, पत्रिका निर्देशिका। तो इसका जो सीक्वेंस बनता है क्वेश्चन 16 का सीक्वेंस बना third fourth second first, option C correct है। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर ऑप्शन सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन 17 है an indispensable function of thesaurus is to. Thesaurus या समांतर कोश का अपरिहार्य कार्य है। पहला नॉलेज क्लासिफिकेशन, ज्ञान का वर्गीकरण। दूसरा grouping the words together according to similarity of meaning, अर्थ की समानता के अनुसार एकत्रित शब्दों का समूहीकरण। थर्ड है representation of relationship between concept, अवधारणाओं के बीच संबंध का निरूपण। चौथा नॉलेज इंजीनियरिंग, ज्ञान अभियांत्रिकी। 10 सेकंड आपको मिली है। क्वेश्चन 17 में ये इसका ऑप्शन दिया गया, कौन सा ऑप्शन इसमें आपका करेक्ट होगा? क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर आपको बताना है। 10 सेकंड के अंदर अंदर आपको आंसर देना है।
चलिए इसमें जो आपका करेक्ट है, एक तो grouping the words together according to similarity of meaning है, तीसरा representation of relationship between concept, तो ये दोनों आपके सही होगा, दूसरा तीसरा करेक्ट है, ऑप्शन बी राइट है। क्वेश्चन 17 का ऑप्शन बी करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18, असर्शन वाला क्वेश्चन है। असर्शन है A, all unabridged dictionaries provide word meaning, antonym, synonyms and places etcetera. अभिकथन है वृद्ध शब्द को शब्द का अर्थ, विलोम पर्याय तथा स्नान विवरण आदि प्रदान करते हैं। Reason are all dictionaries provide information on antonyms and homonym etcetera. कारण आर है सभी शब्दकोश विलोम तथा सर्वनाम आदि शब्दों पर सूचना प्रदान करते हैं। तो 10 सेकेंड आपको मिले क्वेश्चन नंबर 18 का करेक्ट आंसर क्या होगा, ये इसके ऑप्शन दिए गए हैं, A is true but R is false, option B both A and R are true, option C A is false but R is true, option D both A and R are false. तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना था। इसका राइट आंसर है A is true but R is false, option A correct है। क्वेश्चन नंबर 18 का ऑप्शन ए राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19, which of the following sources you refer to get information on old name for Jeyar. Jeyar के पुराने नाम पर सूचना प्राप्त करने के लिए आप किस स्रोत स्रोतों को संदर्भित करेंगे? पहला इंसाइक्लोपीडियाज विश्वकोश, दूसरा ईयर बुक्स वार्षिकी, तीसरा गजेटियर भौगोलिक कोश, चौथा डायरेक्टिव यानी निर्देशिकाएं। तो 10 सेकंड में आपको इसका राइट आंसर देना है। क्वेश्चन 19 का करेक्ट आंसर क्या होगा, कौन कौन सा इसमें सही है ये आपको बताना है। तो सही कौन कौन सा होगा, 10 सेकंड आपको मिली है। चलिए आपका जो टाइम था वो समाप्त हुआ। इसमें सबसे पहले इंसाइक्लोपीडिया विश्वकोश है और गजेटियर भौगोलिक कोश, ये दोनों के दोनों सही होगा। पहला और तीसरा क्या है, करेक्ट है। क्वेश्चन पहला इसमें जो राइट आंसर ऑप्शन सी है, पहला तीसरा सही होगा, पहला तीसरा करेक्ट है। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20, मैच द फॉलोइंग। आपको क्या करना है, मिलान करना है। मैच द फॉलोइंग है, लिस्ट फर्स्ट का लिस्ट सेकंड से मैच करना है, मिलान करना होगा। तो सबसे पहले है union catalogue, pamphlet and brochure, indexing, abstracting, memoirs of diaries. तो इसका प्राइमरी सोर्स है, अनपब्लिश सोर्स है, टर्शरी सोर्स है, सेकेंडरी सोर्स से आपको मैच करना होगा। 10 सेकंड आपको मिली है क्वेश्चन नंबर 20 का। ये इसके ऑप्शन आपके दिए गए हैं, चारों ऑप्शन आपके हैं। तो क्वेश्चन 20 का लास्ट क्वेश्चन जो आपका टेस्ट का है, इसका राइट आंसर क्या होगा, कौन सा किस मैच करेगा, क्या सीक्वेंस आपका बनता है। सबसे पहले यूनियन कैटलॉग संज्ञा सूची, ये हो जाएगा टर्सरी सोर्सेज, तृतीयक सोर्स आपका है।
तृतीयक स्रोत हो गया। इसके बाद है पैम्पलेट एंड ब्राउचर्स। तो पैम्पलेट और ब्राउचर जो होगा ये प्राइमरी सोर्स है, प्राथमिक स्रोत है। अनुक्रमणीकरण, इंडेक्स एंड एब्स्ट्रैक्टिंग यानी अनुक्रमणीकरण और सारकरण जो स्रोत है ये हो जाएगा सेकेंडरी सोर्स। फिर है चौथा मैम मेमोर्स ऑफ डायरीज, डायरियों का जो संस्करण है ये अनपब्लिश सोर्स है, अप्रकाशित स्रोत। तो इसका जो सीक्वेंस बना क्वेश्चन ट्वेंटी का जो सीक्वेंस बनता है बना तीसरा, पहला, चौथा, दूसरा, ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन ट्वेंटी का ऑप्शन सी राइट होगा। ये लास्ट क्वेश्चन आपका था। चलिए जो बच्चे चैनल पर नए हैं वो चैनल सब्सक्राइब करके रखें, वीडियो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.